हेलो गाइज वेलकम तो देलक्स क्लासेज देखिए आज हम स्टार्ट करने वाले केमेस्ट्री का चेप्टर फर्स्ट डैट इस सॉलिड इस्टेट ठीक तो यह अब लोगों का केमेस्ट्री का फॉस्ट चेप्टर है ठीक है इसके पहले मैंने कोडिनेशन कंपाउंड के ऊप उपर जो है निमेरिकल वह अपनों का फिक्स होता है ठीक है तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन सॉलिड का तो सॉलिड क्या होता है सॉलिड इस्टेट ऑफ मैटर इन्वीज ता कॉंस्टिवेंट पार्टिकल्स एक्टम्स मालिकूल्स और आयन आर क्लो होते हैं किसी मेर्वह करने के एबल नहीं होते हैं ठीक है वह अंपने करते हैं क्या है पूरा बनाते हैं कोई भी solid का crystal मान लिजे बना रहा है ठीक है ऐसे कोई simple हम solid बना रहा है ठीक है तो इसमें होगा क्या जो हम यहां पर solid के यहां पर जो constant particles होंगे मान लिजे यहां पर कोई particle है यहां पर कोई particle है क्योंकि हमको पता है कि जो solid है इसके अंदर क्या होते हैं छोटे particle से मिलकर कोई भी solid बना रहता है ठीक है तो यहां पर जो solid है इनके बीज का intermolecular force इतना जादे हैं कि यहां पर यह क्या करते हैं एक जगा से दूसरी जगा यहां पर आ जा नहीं पाते हैं बस यह क्या करते हैं अपने एक्सिस पर एक मीन पोजीशन से लेकर एक्स्रीम पोजीशन पर क्या करते रहते हैं वाइब्रेट करते रहते हैं ठीक है यह ना तो कभी बाहर जा सकते हैं और फिर इधर उधर कहीं ट्रांस्वर्व सकते हैं बस वो क्या कर सकते हैं अपने मीं सेक्ष्ण पोजिशन पर वाइबरेट करते हैं ठीक है यह पॉइंट आप लोगों को समझ में आया होगा दे पोजिज कंपरेटिवली हाई डेंसिटी एंड इंकंपरेशिबल यह क्या करते हैं बहुत जादे इनकी डेंसिटी क्या होती है हाई होती है ठीक है इसलिए इनको दबाना क्या होता है इंकी डेंसिटी हाई कैसे होती है कि यहां पर देख रहे हैं आप लोग constituent particles जो होते हैं, क्या होते हैं, बहुत ज़ादे होते हैं, इनके बीच में gap बहुत कम रहता है, जिसे क्या करते हैं, यह मूव नहीं कर पाते हैं, और यहीं पर अगर हम liquid में देखें या फिर अब लोग gas की case में देखें, तो constant particles क्या होते हैं बहुत दूर दूर रहते हैं ठीक है लिक्विन में भी बहुत दूर दूर रहते हैं लेकिन यहाँ पर हम बात करें solid की क्योंकि यहाँ पर solid के अंदर बहुत जादे particles एक दूसरे से इंटर molecular force से attracted रहते हैं ठीक है इसी लिए आपके क्या होता है इनकी density हाई होती है दे पॉज़े डिफिनिट वालियूम विचिज इंडिपेंडेंट आफ वालियूम अब दे कंटेनर आप लोगों ने पढ़ा होगा और सुरू सही पढ़ते हैं आ रहे होंगे जो अगर liquid है ठीक है इस जब नहीं कर सकते हैं और रिजिट होता है क्योंकि इसके इसके पार्टिकल्स क्या होते हैं एक दूसरे से बहुत जादे क्या होते हैं अट्रेक्टेट रहते हैं ठीक है इसी वाल्यास से हम लोग क्या कर सकते हैं इसको यहां पर हम किसी भी कंटेनर का से नहीं दिला सकते है ठीक है देखिए यहां पर बताया गया कि यह क्या है रिजिट है नेचर में और इनका सेफ हम लोग बदल नहीं सकते हैं ठीक है इना सॉलिट इस्ट्रांग कोईसी फोर्स से अक्त्रांग कोईसिव फोज की यहां पर यह पर नवह वी बतायाएं गया आपनी के इस्ट्रांग कोईसीव फैसी ऑahaha है ठीक है चलिए अब हम देखते हैं जो सॉलीड है अच्छा यह बताईए आप लोग हम लोग टाइप साब मैठर होते हैं उसमें क्या अतना सॉलीड भी होता है गैस भी होता है लिक्वीड ही होता है ठीक तो हम लोग क्यों यहां पर सॉलीड ही पढ़ रहे हैं यह आप लोग comment section में बताईए आखिर आप लोग solid पढ़ रहे हैं तो इसका importance तो पता चलना चाहिए यह आखिर हम पढ़ क्यों रहे हैं ठीक है तो नीचे comment में अब लोग answer करिए ठीक है types of solid solid के क्या है मेली दो टाइप है पहला क्या है crystal solid जिसे हम क्या कहते हैं true solid के नाम से जानते हैं यह देखिए कभी-कभी mzq में पूछ लिया जाता है ठीक है true solid और यहां पर state of solid इसको कहा जाता है और इसे super cool liquid के नाम से भी जाना जाता है ऐसा क्यों होता है अभी आपको हम ज़रूर बताएंगे ठीक है the structural unit are arranged in definite pattern atoms molecules ions with definite geometry क्या बोला जा रहा है crystalline solid क्या होता है इसके जो यह structural unit होते हैं क्या होते हैं अरेंज होते हैं definite pattern में इनके जो atom हो या फिर molecules हो या फिर आयन हो क्या हो definite definite pattern में यह अरेंज हो जरूरी नहीं है कि अगर बोल दिया गया है कि solid का इस टेक्स्टर यूनिट है तो जरूरी नहीं है कि वह atom ही होगा वह molecules भी हो सकता है वह ions भी हो सकता यह तीनों बोला जा रहा है तो इससे आप लोग confused नहीं होंगे ठीक है इनका भी geometry भी क्या होती है definite होती है यह smooth cleavage form करते है ठीक है अगर माली यहां पर कोई हम solid बना रहा है ठीक यह अगर मतलब होता नहीं है ऐसा अगर structural unit हम बना कर बढ़िया से दिखाए तो यह मतलब यह effect नहीं है लेकिन आप लोगों को समझने के लिए यह बनाया जा रहा ठीक है अगर इसको कट करेंगे तो क्या करेंगा यह आप लोगों का smooth cleavage form करेंगा लेकिन अगर हम यहीं बात करें मार्फस solid में ऐसे अगर इसको हम order होते है किश्ट लाइन सॉलिट के यह कभी भी ब्रेक नहीं होते है क्या कि यहां पर यह लांग रेंज आडर फालो करते हैं ठीक है कि लिए अगर हम यहीं बात करें मार्फस solid की यहां पर यह क्या करते हैं लांग रेंज आर्डर को फालो नहीं करते हैं कुछ कुछ हद तक यह फालो करते हैं उसके बाद यह क्या होते हैं यह फालो होना बंद कर देते हैं अपना लांग रेंज आर्डर को कुछ तक जाते हैं फिर यहां पर क्या करते हैं यह लांग रेंज और को मेंटेन नहीं कर पाते हैं ठीक है आई होप आप लोग समाझ पा रहा होंगे ठीक जो किस्टलाइस वरी होता है वह एन आइसो ट्रॉपिक केहने का मतलब चाहें यहां पर फिजिकल प्रपर्टीज यहां पर प्रपर्टी यहां पर बॉलिंग क्या पॉइंट नहीं फिजिकल प्रपर्टी में आप लोगों को जैसे की रिफ्रेक्टिव इंडेक्स हो गया ठीक है तो यह अगर हम कहा है और फिजिए क्या कर रहे है उनको अरेंज करेंगे उनका डाटाटि से लिए निवहां रावल यहां इसलिए क्या है pride मडेख क्योंत पॉइंट्यक्स होते है ठिक हाँ इसका है और प्शूंपल के थो वे लेखिर देखे तो fragmented तोने क्योंत हो गयाITT लवार राइड डाइड होगया ठीक है भी आप लोग का बद्ध एक की के लिकनिति कि प्रपर्टी होती है ठीक है इसे लिग्षक्राइट है हम इसको क्या कहते हैं सुपर कोल मां कोते हैं अग्लाइग ॖिर देखा ओगा से इसको बहतर तरीके से समझ पायेंगे तो अबहों बन यहाँक क्रेस्ट दस्रण्च में वह उनिट होते हैं वह करते हुआ है इसka रफ कविवस्ट को प्लिवेज होता आए आप जो प्रपरटी होगी वो डिफरेंट होगी ठीक है इनकी क्या होगी सेम होगी ठीक है इट बात देल्य नहीं होगा है इसको क्या मोन होग होगा होगा ठीक है रवार हो गया ठीक रवार होगया प्लास्टीक हो ठीक यह सब आपके ँच्वाइएंगे ऐग आप तो आफ आप लोगों को समझ में आया होगा so thanks for watching keep learning and keep supporting until the next video तो आप लोगों से हम लोग next video में मिलते हैं और chapter को complete करेंगे thank you